कोरोना वायरस की दूसरी लहर में इंदौर शहर में लगातार कोरोना का प्रकोप बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। लगातार बढ़ रहे कोरोना संक्रमण से जहां अस्पतालों में बेड उपलब्ध नहीं हो पा रहे हैं, वहीं ऑक्सीजन और जीवन रक्षक इंजेक्शन रेडमिशिविर नहीं मिलने से मरीजों की मौत के आंकड़ों में बढ़ोतरी हो रही है। शुक्रवार देर रात मेडिकल बुलेटिन में 6073 मरीजों के सैंपलों की जांच की गई थी, जिसमें 912 मरीजों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई, जिसके बाद शहर में पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा बढ़कर 7425 पर पहुंच गया। वहीं पांच और कोरोना पॉजिटिव मरीज की मौत के बाद मौत का आंकड़ा बढ़कर नौ सौ चौरानवे पर पहुंच गया है।
सर क्या रहा बुलेटिन शुक्रवार का?
शुक्रवार को छः हज़ार तिहत्तर सैंपल्स टेस्ट किए थे, जिनमें से पाँच हज़ार एक सौ सात सैंपल नेगेटिव आए। वहीं नौ सौ बारह सैंपल ऐसे रहे जो पॉजिटिव आए। शुक्रवार का जो पॉजिटिविटी रेट रहा वो पंद्रह प्रतिशत पे रहा है और अभी तक के कुल इंदौर ज़िले के जो कोविड मरीजों की संख्या है वो सतहत्तर हज़ार पाँच सौ बयानवे हो गई है। क्यूमुलेटिव पॉजिटिविटी रेट हमारा सेवन पॉइंट नाइन परसेंट पे है। नौ सौ चौरानवे डेथ अभी तक के कुल इंदौर ज़िले में हो चुकी है, जिसमें कल पाँच डेथ और जुड़ी हैं। नौ सौ चौरानवे डेथ के साथ में one point two percent fatality rate है। उनसाठ हज़ार एक उनहत्तर हज़ार एक सौ तिहत्तर मरीज ऐसे हैं जो ठीक होकर के अपने घरों को जा चुके हैं और eighty nine point one four percent के आसपास हमारा रिकवरी रेट है। अभी एक्टिव मरीजों की इंदौर ज़िले में जो संख्या है वो सात हज़ार चार सौ पच्चीस है, जिनमें से अधिकतर मरीज अभी होम आइसोलेशन पे अपना स्वास्थ्य लाभ ले रहे हैं।